हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 20 January 2022 और the Hindu news analysis में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आप इस Newspaper की पीडीएफ कॉपी को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पे दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ की, क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और क्या इनका है कॉन्टेक्स्ट। ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे कोविड डेथ को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने जो पेमेंट को लेकर एक इशू है, यानी एक्स ग्रेशिया, यानी कोविड नाइन्टीन की वजह से जिन लोगों की डेथ हो गई थी उनको जो पचास हज़ार रुपये एक्स ग्रेशिया के रूप में पेमेंट उनको करनी थी। लेकिन अब पूरे मामले को, क्योंकि राज्य सरकार जो इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में ल्यूकवार्म फैशन जो वर्ड इस्तेमाल किया गया, बहुत ही ढिलाई बरतना या प्रॉपरली एंगेजमेंट ना होना, एक्टिवली काम ना करना, इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में अब सुप्रीम कोर्ट जो है स्टीयर करेगी, यानी इसके ऊपर नज़र रखेगी, डायरेक्शन देगी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने दो तीन इंपॉर्टेंट बातें बोली, उसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पर ये बताया गया कि ये अनफॉर्चुनेट है कि हमें हर राज्य को अलग-अलग से कहना पड़ रहा है कि आप एक तरीके से जो लोगों को दुख हुई है, दुख हुआ है, तकलीफ हुआ है, पीड़ा हुई है, उसके अंदर आपको अलग-अलग स्टेट को बोलना पड़ रहा है, एक बार में ही आप लोग नहीं समझ पा रहे हैं। दूसरा, हमने डिसाइड किया है कि हम एक स्टेप आगे लेंगे और अब पूरे पेमेंट वाला जो इशू है हम इसके ऊपर खुद से नज़र रखेंगे। ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक डिसीजन लिया गया। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने कोविड नाइन्टीन के बाद जो डेथ हुई थी लोगों की, उनकी फैमिली को ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर कंपनसेशन को लेकर एक तरीके से ये डिसीजन लिया है। यहाँ पर बेसिकली बताया गया कि फिफ्टी थाउजेंड रुपये का जो पेमेंट है वो एक्स ग्रेशिया के रूप में, यानी कोविड नाइन्टीन की वजह से जिनकी मृत्यु हो गई थी उनके लिए ये पेमेंट होगी। इनके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट है जब, क्योंकि भारत के अंदर अगर आप देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ही वेलफेयर स्टेट एक वर्ड मेंशन किया गया है, और यहाँ पर किसी भी प्रकार का डिले होना, चाहे वो ब्यूरोक्रेटिक रेड टेप की वजह से, यानी जो लाल फीताशाही बोला जाता है, ब्यूरोक्रेटिक ढिलाई की वजह से, यानी आपने कई बार सुना होगा कि डॉक्यूमेंट में उलझा दिया गया या प्रोसेस को जो स्मूथ नहीं किया गया। इसके अलावा एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देना, ठीक है, यानी TECHNICAL ग्लिच की वजह से अगर एप्लीकेशन रिजेक्ट होता है तो ये उस फैमिली मेम्बर की दिक्कत नहीं है, ये जो है वो TECHNICAL प्रॉब्लम आपकी तरफ से हुई है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश और बिहार गवर्नमेंट के जो चीफ सेक्रेटरीज हैं उनको भी नॉन पेमेंट ऑफ कंपनसेशन को लेकर एक तरीके से समन किया गया कि आप बताइए कि आप इस तरीके से क्या एक बेसिकली आपकी स्ट्रेटजी है, और अलग-अलग से जो बोलना पड़ रहा है ये एक बड़ी दिक्कत है। ठीक है, यहाँ पर एक वर्ड मेंशन किया गया है वेलफेयर स्टेट, कल्याणकारी राज्य। ठीक, भारत में directive principle of state policy, राज्य नीति के निर्देशक तत्व या सिद्धांत जो है पार्ट फोर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इसके बारे में मेंशन किया गया है।
आप लोगों के लिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है, ये जो वेलफेयर स्टेट है ये कौन से आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया है, यानी कल्याणकारी राज्य की जो अवधारणा है भारत के संविधान के किस अनुच्छेद है, किस आर्टिकल के अंडर है, ये आप मेंशन करेंगे। अगर आपको पता तो अच्छी बात है, नहीं पता तो आप सर्च करेंगे, गूगल करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे, लेकिन आपको इसका आंसर करना है। इसके बाद बात करेंगे जो एक और न्यूज़ आती है वो ये state way option on IAS cadre rule change, क्योंकि UPSC की प्रिपरेशन करने वाले सबसे ज़्यादा इस चैनल पर है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। State way option on IAS cadre rule change, इसका क्या मतलब है? देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट एक प्लानिंग कर रही है कि ias कैडर रूल्स के अंदर अमेंडमेंट किया जाए, और अमेंडमेंट में क्या करने वाली है ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ठीक है, यहाँ पर जो मेन पॉइंट है डेपुटेशन को लेकर, यानी यूनियन गवर्नमेंट जो है इस IAS sorry Indian Administrative Services rule 1954 के अंदर जो डेपुटेशन है, डेपुटेशन का मतलब ये होता है कि अगर कोई राज्य सरकार में कोई ias अधिकारी काम करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि हमें यहाँ पर ज़रूरत है, तो उसको प्रतिनियुक्ति करवा सकती है, यानी वापस उसको सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कॉल कर सकती है। लेकिन इसके लिए एक प्रोसीजर होता है, स्टेट गवर्नमेंट से कंसल्टेशन किया जाता है। लेकिन अब जो प्लानिंग हो रही है ये आ, क्योंकि अभी अमेंडमेंट के बारे में पता नहीं क्या अमेंडमेंट होगा क्या नहीं होगा, उसके बाद ही पता चलेगा। लेकिन आ, ये प्लानिंग है कि जो यहाँ पर आप देखेंगे department of personnel and training, इसी के अंडर जो है ये सर्विसेज आपको देखने को मिलेगी। और आपने कई बार देखा होगा हमारे मंत्री साहब जितेंद्र सिंह कई बार नज़र आते हैं, और जब भी सिलेक्टेड कैंडिडेट होते हैं तो टॉप टेन टॉप ट्वेंटी से उनकी बातचीत होती है, वो उनके साथ मिलते हैं। इसके अलावा ऑल इंडिया सर्विसेज के अंडर अगर यहाँ पर देखते हैं इस ये मिनिस्ट्री इनको डायरेक्टली जो है डेपुटेशन कर सकती है, स्टेट की जो कंसल्टेशन है वो ज़रूरी नहीं होगी। और इसी चीज़ को लेकर जो है स्टेट खासकर जो नॉन जो बीजेपी गवर्नमेंट बोल सकते हैं या जो अभी अलग पॉलिटिकल पार्टी की जो रूलिंग गवर्नमेंट है, वो एलिगेशन लगा रही है कि भाई ये कहीं ना कहीं फेडरल स्ट्रक्चर को डैमेज करने की कोशिश। हालांकि ias की जो पोस्ट होती है, जो एक तरीके से अपॉइंटमेंट होती है, उसको लेकर भी हमेशा से एक डिबेट रहा है कि ias की जो पोस्टिंग है क्या ये देश के फेडरल स्ट्रक्चर को जो है मजबूत करती है। कई कमीशन बने, अलग अलग रिकमेंडेशन आपको देखने को मिली। इनके अलावा यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ये बोल रही है कि भाई एडिक्वेट नंबर ऑफ ऑफिसर नहीं है सेंट्रल डेपुटेशन के लिए, इसलिए हमें अलग अलग मिनिस्ट्री की जो रिक्वायरमेंट है इस कॉन्टेक्स्ट में आपको ऑफिसर की रिक्वायरमेंट है। आने वाले टाइम में हो सकता है 2022 और 2023 के अंदर UPSC के अंदर जो पोस्ट है वो इंक्रीज हो सकती है। अब तक जो ट्रेंड है वो नेगेटिवली देखने को मिला होगा कि पोस्ट कम हुई है, लेकिन 2022 और 23 में UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के अंदर पोस्ट आपको इंक्रीज होती हुई नज़र आ सकती है, जिस तरीके से चीज़ें अभी हो रही, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगी ऑफिसर्स की।
इसके बाद बात करते हैं थर्ड एंड लास्ट जो इन्फॉर्मेशन इस पेज से है वो ये, हरियाणा गवर्नमेंट ने कानून बनाया। इस कानून के अंदर ये बताया गया कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो जॉब्स होगी उसमें 75% केवल हरियाणा के नागरिक, यानी जो लोकल को रिजर्वेशन दे दिया गया कि 75% केवल हरियाणा के ही नागरिक होंगे या हरियाणा के निवासी होंगे, नागरिक तो नहीं कहूँगा, नागरिक तो देश के होंगे, निवासी, ठीक। अब इस पूरे कॉन्टेक्स्ट को लेकर जो इंडस्ट्रियल एरियाज है वो इस एक तरीके से कोर्ट में गए और ये पूरा मामला जो है वो कहीं ना कहीं इंडस्ट्री के बीच में और गवर्नमेंट के बीच में एक पेंच सा फंसता हुआ नजर आएगा और इसकी वजह से आने वाले टाइम में जॉब ग्रो जॉब्स को लेकर, ग्रोथ को लेकर जो है वो सफ़र कर सकता है। यहाँ पर इंडस्ट्रियल ने बोला है कि ये बहुत ही मायोपिक, बहुत ही छोटे नज़रिए से देखी गई चीज़ें हैं और इसका नुकसान इंडस्ट्री को होगा, राजनीतिक दलों को नहीं होगा। ये पूरा मामला बेसिकली है क्या, मैं आपको थोड़ा सा बैकडेट लेकर जाऊंगा। 2019 में हरियाणा में इलेक्शन होते हैं और हरियाणा में एक रीजनल पॉलिटिकल पार्टी जिसका नाम है जननायक जनता पार्टी, ठीक है। 2019 के इलेक्शन के जो रिजल्ट आते हैं उसमें किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिली। उसके बाद बीजेपी और जननायक जनता पार्टी ने जॉइंटली सरकार बनाई और जननायक जनता पार्टी ने जब इलेक्शन हो रहे थे तब उन्होंने अपना प्रॉमिस कर दिया था कि भाई 75% जो है रिजर्वेशन होगा हरियाणा के लोगों के लिए, ठीक है। अब इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में जो तीन इंडस्ट्रियल एसोसिएशन है, गुरुग्राम, फरीदाबाद, रेवाड़ी, मैं आपको हरियाणा के बारे में थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बात बता दूं। गुरुग्राम या गुड़गांव जिसको पहले बोला जाता था, ये एकमात्र ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जिसका रेवेन्यू इतना ज़्यादा है कि अगर आप देखेंगे हरियाणा का टोटल रेवेन्यू अलग कर दीजिए, उसमें से अगर गुरुग्राम से जो रेवेन्यू कलेक्ट होता है उसको माइनस करेंगे तो आपको बहुत कम नज़र आएगा। यानी 21 डिस्ट्रिक्ट एक तरफ और ट्वेंटी सेकेंड जो डिस्ट्रिक्ट है गुरुग्राम, उसका रेवेन्यू कलेक्शन अलग। ये बहुत बड़े लेवल पर एक तरीके से रेवेन्यू जनरेट करती है हरियाणा के लिए। इसको लेकर पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के अंदर पिटिशन फाइल करेगी कि ये कहीं ना कहीं एक जो बेसिक प्रिंसिपल है कि मेरिट को अंडरपिन करने की कोशिश कर रहे हैं खासकर प्राइवेट सेक्टर में, उसको लेकर हाई कोर्ट ने के अंदर अपील करेगी और इसके बाद दो जनवरी को जो है वो कहीं ना कहीं दो फरवरी को सॉरी दो फरवरी को शेड्यूल होगी। इसके अलावा यहाँ पर यह बोला गया कि पॉलिटिकल क्लास ने, राजनीतिक दलों ने बातचीत करी, आरक्षण दे दिया पचहत्तर परसेंट, लेकिन जो कंडीशन है कि भाई थर्टी थ्री थर्टी थाउजेंड की, यहाँ पर अगर आप देखेंगे माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज के अंदर मोस्टली 99% एम्प्लॉय ही थर्टी थाउजेंड के अंडर आते हैं। ये नहीं है कि यहाँ पर लोकल को आप अपॉर्चुनिटी मत दो, बट ये रिजर्वेशन करना, कंपलसेशन करना कि भाई लोकल ही आपको जो है वो एक्वायर करने पड़ेंगे, ये दिक्कत है। क्योंकि ज़रूरी नहीं कि इसको लेकर स्किल की लेकर हर समय पॉसिबिलिटी हो या एक तरीके से अवेलेबल हो। इनके अलावा यहाँ पर ये रिसर्च यहाँ पर ये भी इंफॉर्मेशन आती है कि जो माइग्रेंट वर्कर काम करते हैं अगर उनको जॉब नहीं मिलती है तो दूसरी इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर जैसे नोएडा वहाँ पर शिफ्ट हो सकते हैं। और सर्वे के अंदर भी ये पाया गया है कि अगर हरियाणा गवर्नमेंट में ये कानून रिपील नहीं किया गया, इसको ख़त्म नहीं किया गया, तो इंडस्ट्री जो है अपने आप को यहाँ पर एक्सपेंशन नहीं करेंगी, वो अपने आप को दूसरी जगह शिफ्ट कर सकती है। इसके अलावा एक जो कंसर्न है कि अगर मान लेते हैं कि आज हरियाणा गवर्नमेंट ने बनाया है, कल उत्तर प्रदेश, उसके बाद पूरे देश की गवर्नमेंट में अलग अलग से कानून बनाएंगे, तो इंडस्ट्रियल जो ग्रोथ होगी ओवरऑल उसको लेकर चैलेंज हो जाएंगे। ये एक बड़ी दिक्कत है। इसके अलावा एक बोला गया कि डीसी यानी जो डिप्टी कमिश्नर होते हैं उनसे परमिशन लीजिए, लेकिन इसमें भी एक दिक्कत है या इमरजेंसी में परमिशन मिल सकती है। दिक्कत ये है कि मान लेते हैं किसी इंडस्ट्री को आज वर्कफोर्स की रिक्वायरमेंट है और वो परमिशन मिलेगी तीन महीने बाद, तो उस वर्कफोर्स का या परमिशन का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ इश्यूज़ है जिसको लेकर ये बोला जा रहा है। और माइग्रेंट वर्कर को भी ये डर है कि अगर उनको जॉब नहीं मिलेगी तो उनको वापस अपने गांव में, अपने दूसरे एरिया के अंदर शिफ्ट होना पड़ेगा और ओवरऑल इंडस्ट्रियल ग्रोथ को ये चीज़ें नुकसान कर सकती है। तो काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आपको देखने को मिलेंगे इस तरह के लॉज के कॉन्टेक्स्ट में भी, ठीक है। तो ये एक इन्फॉर्मेशन है, इस तरह की चीज़ें भी आपको आने वाले टाइम में या एक तरीके से आंसर राइटिंग हो या बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो उनमें ये काम आएंगे। इसके बाद पेज नंबर फोर पे अगर हम बात करते हैं तो एक इंपॉर्टेंट स्पीसीज़ के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। एनवायरनमेंट, बायोडाइवर्सिटी और क्लाइमेट चेंज को लेकर जो क्वेश्चन लगातार इंक्रीज हो रहे हैं उस कॉन्टेक्स्ट में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर ईस्टर्न स्वैम्प डियर के बारे में जो है मेंशन किया गया। यहाँ पर मेंशन किया गया कि इसकी जो पॉपुलेशन है ये 907 से कम होकर 868 तक जो है वो कम हो रही है। इसमें दो तीन पॉइंट ही इंपॉर्टेंट है, उसी के बारे में डायरेक्टली बात करेंगे। यहाँ पर बताया गया कि ये वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है। ये जो वर्ड मेंशन किया गया इनको ध्यान रखेंगे क्योंकि आई यू सी एन की जो रेड रेड डेटा बुक है उसके अंदर ये जो नंबर्स है ये इंपॉर्टेंट होते हैं कि वल्नरेबल है या एंडेंजर्ड है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है या एक्सटिंक्ट हो चुकी है, ठीक है, या लीस्ट कंसर्न, अलग अलग कैटेगरी कैटेगरी की जाती है। इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर भी मेंशन किया गया है और ये बताया गया कि काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व इसके अंदर इसकी पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगी। ये वाला ब्रह्मपुत्रा के ठीक लेफ्ट हैंड साइड जो है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड बिकॉज ये यहाँ से इस रूट पर जाती है तो यहाँ पर इसके ठीक लेफ्ट हैंड साइड आपको देखने को मिलेगा और इस यहाँ पर इसकी पॉपुलेशन जो है वो कहीं ना कहीं कम हुई है। और इकोलॉजिकल हेल्थ के लिए भी एक तरीके से अच्छा साइन नहीं कह सकते, क्योंकि अगर पॉपुलेशन लगातार कम हो रही है तो उससे एक इकोलॉजिकल जो बैलेंस है वो भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होगा। ये भी न्यूज़ आती है कि ओरंग नेशनल पार्क या जो दूसरे लाओखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यहाँ पर इनका शिफ्ट देखने को मिलता है। इस एनिमल की जो नंबर है यहाँ पर मेंशन किया गया कि 2011 में ग्यारह सौ इकसठ थी और 1966 के अंदर 213 थी, यानी स्पीसीज में यहाँ पर काफ़ी इंक्रीज देखने को मिलेगा, लेकिन 2021 के अंदर, 22 के अंदर इसका नंबर फिर से कम हुआ है। तो एक स्पीसीज के बारे में ब्रीफ में यहाँ पर मेंशन किया गया है।
इसके बाद पेज नंबर फाइव पे एक इंपॉर्टेंट मैंने न्यूज़ ढूंढी है और वो इम्पोर्टेंट इसलिए शायद कुछ लोग उसको ना पढ़े, लेकिन मैंने उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ढूंढे। वो ये ये एक फ़िश है, बिल्कुल इसके एंड में आपको देखने को मिलेगी, मैं बता दूं आपको, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एक फ़िश है जिसका नाम है मिस केरला। अब ये क्यों न्यूज़ में आ गई है? ये यहाँ पर जो एक्वेरिस्ट है यानी जो मत्स्य पालन करते हैं वो ये लोग बोलते हैं कि ये एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर नहीं है। ये पूरा एक मामला क्या इशू क्या उसको थोड़ा समझेंगे। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट प्लानिंग कर रही है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट या के अंदर अमेंडमेंट किया जाएगा और उस अमेंडमेंट में इस फिश को जो है एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर रखा जाएगा। अगर ये एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आती है तो इसका मतलब ये प्रोटेक्टेड हो जाएगी, ये इक्विवेलेंट हो जाएगी जो टाइगर के लिए प्रोटेक्शन होता है सेम इसको भी उसी कैटेगरी के अंदर रखा जाएगा। और इसी को लेकर यहाँ पर कंसर्न है कि wild life protection amendment bill 2021 ये एक तरीके से इंट्रोड्यूस करता है कि इसको शेड्यूल वन के अंदर रखा जाए। इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस भी करूंगा। देखिए, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर कई सारे शेड्यूल है, शेड्यूल वन से वन टू थ्री ऐसे करके आप सीक्वेंस देखेंगे। इसके अंदर जो शेड्यूल वन के अंदर जितने भी, चाहे वो प्राणी है या जो भी इंक्लूड किए जाएंगे, उनको बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन होगा और उनका उनको उनको एक तरीके से उनका उनके ऊपर अटैक करना, उनका शिकार करना इलीगल हो जाएगा एक तरीके से। रिस्ट्रिक्शन बहुत ज़्यादा हाई होते हैं शेड्यूल नंबर वन की कैटेगरी के अंदर। और इसी को लेकर यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये केरला और कर्नाटका में देखने को मिलती है। इसके अलावा ये जो बैन है ये सही नहीं है। पहली बात तो एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर नहीं है। दूसरा, अगर ये बैन लगता है, मान लेते हैं कि इसमें बैन लगता है तो बड़े लेवल पर जो ऑर्नामेंटल फिश के लिए काम करते हैं फिशरमैन, उनके लिए एक तरीके से जीविका का एक संकट भी खड़ा हो जाएगा इस पर्टिकुलर स्पीसीज को लेकर। ज़रूरत ये थी कि इसको रेगुलेट करते इसके ट्रेड को, ठीक है, इसके कैप्टिव ब्रीड फिश को प्रमोट करते और इसको हो सकता तो शेड्यूल फोर के अंदर रखते, क्योंकि मैंने बताया कि शेड्यूल वन से लेकर टू थ्री फोर ऐसे जाएंगे तो उसमें आपको थोड़ी छूट मिलती नजर आएगी। पहली बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट शेड्यूल है, तो दूसरी उससे थोड़ी कम, तीसरी उससे कम और उस फोर्थ जो उससे भी कम, ठीक है। तो यानी ये इसके अंदर एक इशू है, ठीक है। तो ये आपको एक इम्पोर्टेंट पॉइंट आपको नज़र आएगा। मैंने अभी बताया कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो उसके अंदर काफ जो शेड्यूल्स होती है जो 1972 के अंदर बना था, इसके अंदर आप देखेंगे शेड्यूल वन के अंदर हाईली प्रोटेक्टेड जो है मैमल्स हो या जो दूसरे एनिमल्स उनको इंक्लूड किया जाता है, ठीक, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर ये पूरी की लिस्ट जो शेड्यूल वन के अंदर जितने भी यहाँ पर मैमल्स एनिमल जितने भी प्राणी जात के नाम मेंशन होंगे, ये इंपॉर्टेंट है, चाहे बर्ड्स हो या एक तरीके से एनिमल हो, कोई भी इसके अंदर इंक्लूड हो। शेड्यूल वन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर देखना। मैं अगर हो सके तो इसकी पीडीएफ आपको सेंड करूँगा। पेज थर्टी फाइव है, लेकिन आप इसमें शेड्यूल वन ज़रूर देख लेना, बाकी पेज को छोड़ देना चाहिए।
इसके अलावा अब जो सेकंड क्वेश्चन आपके लिए है, जब हम बात कर रहे हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की, आपको मेंशन करना है कि इस एक्ट के अंदर टोटल नंबर ऑफ शेड्यूल कितनी, यानी अनुसूचियां इसके अंदर कितनी है, ये आप मेंशन करेंगे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर। इसके बाद पेज नंबर एट पर अगर हम बात करते हैं, पेज नंबर एट पर दो इंपॉर्टेंट इवेंट के बारे में डिस्कशन किया गया। पहला, बेंगलुरु एयरपोर्ट पर एक इवेंट होता है, एक घटना हो जाती है जिसमें दो पैसेंजर एयरक्राफ्ट बहुत क्लोज आ जाती है, यानी बहुत ही क्लोज सेव जिसको बोला जा सकता है कि मुश्किल से ही वो एक दूसरे से टकराने से बची है। इसके पीछे एक दिक्कत ये हुई थी कि जो टेक ऑफ का टाइम है, टेक ऑफ का मतलब है जब फ्लाइट जो एयरपोर्ट से दूसरी जगह पर जाएगी, उड़ने के लिए तैयार होती है, टेक ऑफ करेगी, उस कॉन्टेक्स्ट में जो इंडिगो की प्लेन्स थी वो एक दूसरे से टकरा सकते थे, क्योंकि जो उनको परमिशन दी गई थी कि दो एयरपोर्ट के अंदर जो एक तरीके से पट्टियाँ होती है, एक होती है एक रन बेसिकली एक होती है अराइवल के लिए, एक होती है डिपार्चर के लिए, ठीक है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर जो डिपार्चर होने वाली थी उनको सेम टाइम पर परमिशन दे दी गई। अब पूरा इशू जो काफ़ी ज़्यादा सीरियस है इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर जितनी भी अथॉरिटीज़ है उन्होंने बोला है कि ये डेफिनेटली एक सीरियस क्वेश्चन है और लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन नज़र आता है एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के बीच में, air airport authority of India के बीच में। और इसको लेकर जो यहाँ पर आप देखेंगे डीजीसीए है उसने बोला कि प्रॉपरली इंक्वायरी करी जाएगी और director general of civil aviation इसने बोला कि प्रॉपर इंक्वायरी होगी, जो भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा उनके लिए सख्त से सख्त सज़ा जो है वो होगी। खैर ये चीज़ें आपको छोटी लेकिन इंपॉर्टेंट सी नज़र आती है, एयर सेफ्टी के परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ है। इसके बाद बात करते हैं एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की। मैं ये कहूँगा कि जनरल स्टडी पेपर टू में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाली न्यूज़, इसको आप फाइव स्टार के अंदर कंसिडर कर सकते हैं। इस बार रिपब्लिक डे का जो सेलिब्रेशन होगा इसमें कोई भी फॉरेन डिग्नेटरीज पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ऐसा दूसरी बार हो रहा है। 2021 के अंदर भी भारत में कोई भी जो है वो चीफ गेस्ट नहीं आया था as a Republic Day event. इसके अलावा यहाँ पर ये भी मेंशन किया गया कि जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है ये जो है वर्चुअली उनकी प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ इंटरेक्शन होगा, बातचीत होगी। पहले ये प्लानिंग थी कि इस बार 2022 का जो रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन है उसमें फाइव सेंट्रल एशियन कंट्री के जो प्रेसिडेंट है या हेड ऑफ द स्टेट है वो विजिट करेंगे और ये जियो पॉलिटिक्सली और पॉलिटिक्स के हिसाब से स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, ठीक है। 2021 में यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन आने वाले थे, बट वो उन्होंने भी अटेंड नहीं किया था, कोविड नाइन्टीन जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया था। इसी तरीके से 2022 में भी जैसे ही कोरोना की थर्ड वेव आई, सेंट्रल एशियन कंट्री में मैं रिपीट कर दूं जो पांच कंट्री आती है, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, इन्होंने एक्सेप्ट किया था दिसंबर के अंदर कि वो जो है इवेंट के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। हालांकि इसको लेकर एम ई ए यानी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने कंफर्म नहीं किया था।
बट, अ, अब क्योंकि कोविड नाइन्टीन केसेस जो है लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, इस कॉन्टेक्स्ट को ध्यान में रखते हुए इस सेलिब्रेशन को काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट किया गया है और सेंट्रल एशियन कंट्री के जो लीडर्स हैं वो भी इस बार पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। यानी, अ, ये जो समिट अब होगी वो वर्चुअल होगी, यानी बातचीत जो होने वाली थी इंडिया सेंट्रल एशियन समिट जो ये फर्स्ट नंबर की अब ये वर्चुअल होगी। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि, अ, जो रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन है इस बार, ये इसको काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है। परेड का जो टाइमिंग है ये एक तरीके से जो ऑडियंस है उन सबको भी रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इस समिट का मेन उद्देश्य ये होगा कि इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच में, अ, कनेक्टिविटी को, एंगेजमेंट को इंक्रीज़ किया जाए। इससे पहले हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र या एनएसए अजीत डोभाल साहब ने जो central Asian country, five central Asian country है, इनके साथ इनके, अ, एनएसए या सिक्योरिटी को जो हेड करते हैं, लीड करते हैं, उनके साथ कंसल्टेशन किया था। किसको लेकर? अफगानिस्तान के कोर एरिया को लेकर। ठीक है, इंडिया और सेंट्रल एशिया की जो पहली समिट होगी इसमें बहुत सारे रीजन को जो है वो कहीं ना कहीं डिस्कशन किया जाएगा और एक नई हाइट जो है इंडिया और सेंट्रल एशिया के रिलेशन जो है वो लेंगे। ये इस कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अफगानिस्तान में जिस तरीके से अभी तालिबान की सत्ता है और ईरान के अंदर लगातार पाकिस्तान सॉरी चाइना का इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हुआ है, पाकिस्तान के साथ हमारे रिलेशन अच्छे नहीं है, तो सेंट्रल एशिया गेम चेंजर हो सकते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट नेचुरल गैस का भी रिसोर्स है। लेकिन यहाँ पर भी दिक्कत है, रिसेंट में कजाकिस्तान में ह्यूज वॉयलेंस देखने को मिला था क्योंकि वहाँ पर फ्यूल के प्राइस इंक्रीज हो गए थे और उसके बाद वहाँ पर आ, क्योंकि सी एस टी ओ के अंडर एक इंपॉर्टेंट अलायंस है तो वहाँ पर रशियन ट्रूप्स ने भी एंट्री की थी। तो ये बेसिक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है। अगर आप रेगुलर कनेक्टेड तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी, कनेक्ट होती हुई नजर आएगी। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे अगर हम बात करते हैं, पेज नंबर नाइन पे जो न्यूज़ आती है वो आती है पॉलिटिकल न्यूज़। ठीक है, इलेक्शन हो रहे हैं पांच स्टेट के अंदर, इलेक्शन होंगे और उसके बाद कौन किस पार्टी में जाएगा, अलायंस होंगे नहीं होंगे, वो सारी चीज़ें बताई जाती है। तो इसके बारे में एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से अगर मैं बात करूँ तो इम्पोर्टेंट नहीं है। ठीक है, ये पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो सकती है, राजनीतिक पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट हो सकती है, बट यहाँ पर एग्जाम पर्सपेक्टिव से कोई लेना देना इनका नहीं है। हाँ, रिजल्ट आएंगे इलेक्शन के, थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर टेन पर। पेज नंबर टेन पर छोटे छोटे तीन चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, उसको हम देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मेंशन किया गया, सॉरी यहाँ पर हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड ने एक कॉन्ट्रैक्ट किया है एक तरीके से चॉपर को लेकर, चॉपर के एक्सपोर्ट को लेकर। हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड ने गवर्नमेंट ऑफ मॉरिशस के साथ एक एग्रीमेंट किया है कि वो एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर जो है ये एम के थ्री, इसको ध्यान रखना, ठीक है। ये कई बार डायरेक्टली पूछ सकते हैं कि एम के थ्री बेसिकली क्या है, तो ये एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है जो मॉरिशस पुलिस फोर्सेज के लिए एक तरीके से एक्सपोर्ट किया जाएगा। इसके अलावा मॉरिशस ऑलरेडी ऑपरेट करता है ए एल एच को और डोर्नियर डी ओ टू टू एट को, राइट। तो ये एक इन्फॉर्मेशन दी गई। यहाँ पर बताया गया कि ए एल एच एम के थ्री एक multi role multi mission helicopter है जिसमें, अ, फाइव पॉइंट फाइव टन कैटेगरी के अंदर इसको इंक्लूड किया जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इंडिया और मॉरिशस के रिलेशन के पर्सपेक्टिव से भी ये इंपॉर्टेंट एक इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। इसके राइट हैंड साइड एक न्यूज़ है। ये न्यूज़ क्या बोलती है कि अभी तक आप देखेंगे भारत में वैक्सीनेशन, अ, के लिए बहुत सारी वैक्सीन को इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया। देश के अंदर वैक्सीन, वैक्सीनेशन प्रोसेस को एक साल से ऊपर जो है शुरू हुए हो चुके हैं और बड़े लेवल पर अगर आप देखेंगे सबसे ज़्यादा कोविशील्ड वैक्सीनेशन, अ, कोविशील्ड वैक्सीन के थ्रू वैक्सीनेशन हुआ और दूसरे नंबर पर कोवैक्सीन आती है। अब यहाँ पर जो कमीशन है सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी का, ये बोल रहा है कि क्योंकि अभी तक इनको इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया गया, अब चाहते हैं कि फुल मार्केट अप्रूवल इनको दिया जाए क्योंकि बड़े लेवल पर वैक्सीनेशन हो चुका है, इनके बारे में सारी डिटेल जो है अवेलेबल है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी जो कि, अ, central drug standard control organisation की है, ये अब चाहती है कि इसको लेकर फुल, अ, टाइम इनको परमिशन दी जाए और क्योंकि अब केवल इमरजेंसी नहीं, इनको फुल स्केल पर परमिशन देने की रिक्वायरमेंट है या अप्रूवल देने की रिक्वायरमेंट है अडल्ट कैटेगरी के अंदर। अडल्ट इसलिए क्योंकि जो पंद्रह से सत्रह एज ग्रुप में वैक्सीनेशन है वो अभी शुरू हुआ तीन जनवरी से, तो उसमें अभी समय लगेगा वैक्सीनेशन के प्रोसेस को कंप्लीट होने में। इसके बाद इसके ठीक नीचे एक और न्यूज़ आपको नज़र आएगी, वो ये एक पोर्टल के बारे में डिस्कशन किया गया है, ई श्रम पोर्टल के बारे में। श्रम का मतलब बेसिकली लेबर होता है, लेबर का मतलब होता है जो, अ, मजदूर होते हैं उनको रजिस्टर करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक रूप से एक पोर्टल है और इसको लेकर union labour and employment minister हमारे भूपेंद्र यादव साहब, उन्होंने, अ, अनाउंसमेंट किया कि इक्कीस सेंटर को रीएक्टिवेटेड किया जा रहा है माइग्रेंट वर्कर के लिए। अब ये जो ई श्रम पोर्टल है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? इसके अंदर अलग-अलग जो एरिया के अंदर काम करते हैं, इंडस्ट्री के अंदर काम करते हैं, जैसे, अ, ब्रिक किलन इंडस्ट्री यानी जो ईंट भट्टे वाली जो इंडस्ट्री होती है, ठीक है, प्लांटेशन हो गया, फॉरेस्ट्री हो गया, और अनऑर्गेनाइज सेक्टर, अ, के जो वर्कर्स हैं वो इसके अंदर अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अगस्त दो हज़ार इक्कीस के अंदर ये पोर्टल लॉन्च किया गया था। तेईस करोड़ रजिस्ट्रेशन जो है वो हो चुके हैं। इसका मेन मकसद ये है कि नेशनल लेवल पर डेटाबेस तैयार करना है ताकि जो अनऑर्गेनाइज वर्कर के लिए, माइग्रेंट वर्कर्स के लिए जो वेलफेयर स्कीम है उनको, अ, रोल आउट कर पाए और उनको लेकर प्रॉपरली डेटा जो है वो हो, ठीक है। यानी एक तरीके से रजिस्ट्रेशन एक, अ, एक तरीके से होगा ई श्रम पोर्टल के अंडर, ठीक। इसके अलावा राइट हैंड साइड छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन कि अर्थक्वेक जैसी सिचुएशन आने के बाद रेलवे के लिए एक स्टैंडर्ड ऑफ प्रोसीजर जो है वो ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो है लागू किया जाएगा, ये एक तरीके से प्लान किया जाएगा और इसका बेसिकली मकसद ये है कि अभी तक आप देखेंगे कि मान लेते हैं किसी रूट पर कोई ट्रेन चल रही है और अर्थक्वेक आ जाता है या भूकंप आ जाता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में रेलवे क्या इमीडिएटली ट्रेन को रोक दे या नहीं रोक दे, उसको लेकर एक गाइडलाइंस जो है रिलीज़ की जाएगी। ये इसी के बारे में बताया गया, इसी के बारे में डिटेल से बताया गया है कि भाई अर्थक्वेक के कॉन्टेक्स्ट में क्या एसओपी होगा, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होगा, उसके बारे में जानकारी यहाँ पर दी गई है। ठीक, इसके बाद बात करते हैं पेज नंबर 11 पर एक ही वर्ल्ड अफेयर में न्यूज़ है, वो ये Taliban seek Muslim nation recognition या रिकग्निशन। यहाँ पर अफ़गानिस्तान में जो तालिबान ने सत्ता पर एक तरीके से कब्जा किया या अफ़गानिस्तान पर कब्जा किया, उसके बाद से ही तालिबान ये कोशिश कर रहा है कि दुनिया भर के देश हमें मान्यता दें, हमारी जो सरकार उसको मान्यता दे। और यहाँ पर आप देखेंगे अफ़गानिस्तान की यह ज्योग्राफिकल लोकेशन, और अफ़गानिस्तान में जब से इनकी सरकार आई है तब से दिक्कत बहुत ज़्यादा है। मैंने कई बार ये बताया कि सरकार बनाने में और सरकार चलाने में बहुत अंतर होता है। सरकार बनाना आसान हो सकता है, सरकार चलाना बहुत मुश्किल है। और सरकार चलाने के लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट है, हथियार सेकेंडरी हो जाते हैं, पैसा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। पैसे के बिना घर नहीं चलता, सरकार कहाँ से चलेगी, ये एक बड़ा सवाल है। और इसको लेकर अब इनकी कोशिश ये है कि दुनिया भर के देश हमें मान्यता दे दें। इन्होंने ये भी कहा, इनके जो प्राइम मिनिस्टर है, सो कॉल्ड प्राइम मिनिस्टर को, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का मतलब होता है एक सेटअप के अंडर बने हो, ठीक है। इन्होंने प्राइम मिनिस्टर खुद ही बनाया है, पीएम हसन अखुंद। इन्होंने बोला कि भाई जो कंडीशन थी ना, हमने सारी यहाँ पर मेंटेन कर दी है और इस देश के अंदर शांति और सुरक्षा अब लागू कर दी गई है। इस देश के अंदर कितनी शांति है, कितनी सुरक्षा है, ये किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। और तालिबान एक अलग ही है, तालिबान जो बोलता है ठीक ऑपोजिट करता है। अगर आप हिस्टोरिकली इनका देखेंगे पूरा का पूरा प्रोसीजर, लेकिन यहाँ पर कंडीशन बिल्कुल भी अच्छी मैं नहीं कंसिडर करूँगा। और ये बेसिकली जितने भी इस्लामिक कंट्री है उनसे चाहते हैं कि भाई इनको रिकग्निशन दिया जाए, इनको मान्यता दी जाए। 1996 और 2001 के बीच में जो फर्स्ट पीरियड के अंदर ये आ, सरकार में आए थे, इन्होंने सत्ता पर कब्जा हासिल किया था, तब भी केवल तीन कंट्रीज़ ने, तीन या चार कंट्रीज ने मान्यता दी थी, ठीक है, जिसमें एक इनका फ्रेंड बोल सकते हैं पाकिस्तान है। अब दिक्कत ये है कि पाकिस्तान भी इनको जो है अप्रूवल नहीं दे सकता क्योंकि इंटरनेशनल प्रेशर बहुत ज़्यादा है। और पाकिस्तान की अगर आप देखेंगे जो सोवरेनिटी एक शब्द होता है, संप्रभुता, वो काफ़ी हद तक जो है वो इन्होंने सरेंडर कर दिए चाइना को। चाइना अगर बोलेगा कि इनको मान्यता देना है तो अगले 24 घंटे में मान्यता दे सकती है। इनकी ये कंडीशन अभी आपको देखने को मिलेगी। खैर, यहाँ पर इन्होंने बताया कि हमने बहुत सारी चीज़ें करी है, हमने फ्री, क्योंकि यहाँ पर इनको मान्यता इसलिए नहीं दे रही, एक तो ह्यूमन राइट का बहुत ज़्यादा अब्यूज़ देखने को मिलता है, दूसरा यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन बहुत ज़्यादा, खासकर जो महिलाएं उनको लेकर बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन इन्होंने लगाए हैं। और बेसिकली वुमेन्स के मामले में जैसे कोई उनको जॉब में नहीं होगा, इनके मंत्रालय में कोई भी महिलाएं शामिल नहीं है, स्कूल जो है लड़कियों के लिए बंद कर दिए गए हैं। इतने ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन जो है होने की वजह से दुनिया की किसी कंट्री ने इन इनको जो है मान्यता नहीं दी है। इसके अलावा यहाँ पर मैसिव इकोनॉमिक वॉज देखने को मिलता है, यानी बड़ी लेवल पर इकोनॉमिक आर्थिक संकट इस कंट्री में देखने को मिल रहा है और उसका रिजल्ट ये है कि बड़े लेवल पर ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर देखने को मिलता है। इसके अलावा इनकी जो बिलियंस ऑफ डॉलर की जो असेट है वो सेज कर दी है ना, इनके एक तरीके से असेट को फ्रीज करके रखा गया है और इसी को लेकर जो काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंस आज भी अमेरिका पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करती है ये कंट्री, इनकी सरकार, क्योंकि उसके अकाउंट फ्रीज है। यहाँ पर बैंक तो होंगे लेकिन बैंक में पैसा नहीं होगा और यहाँ पर जो ऑफिसर काम करते हैं उनका सैलरी मिले बहुत दिन हो गए हैं। देखिए हर नागरिक की एक तरीके से अपने कंट्री के प्रति श्रद्धा होती है, सम्मान होता है और जो भी व्यक्ति काम करता है वो एक तरीके से देश के लिए करता है। बट हर व्यक्ति को सर्वाइव करने के लिए पैसा चाहिए, ठीक है, उसको काम करने के लिए उसको अनाज चाहिए और अगर सरकार एक भी रुपया नहीं देगी तो उसको काम करने में कितना इंटरेस्ट होगा, इसको कहने की ज़रूरत नहीं है। अभी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी जिसके अंदर बताया गया कि अफगानिस्तान के अंदर आधे से ज़्यादा लोगों ने नौकरियां खो दी है और यहाँ पर पाँच लाख से बढ़कर इस साल के एंड तक 2022 के मिड तक जो है वो 9 लाख लोग ऐसे होंगे जो कि बिल्कुल बेरोज़गार होंगे, उनके पास कोई जॉब जो है वो नहीं होगी। वुमेन का जो एक तरीके से प्रोपोर्शन होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम हुआ है। फूड शॉर्टेज बड़े लेवल पर देखने को मिलती है, पावर्टी इंक्रीज हो रही है इस एरिया के अंदर, सूखे की वजह से और ज़्यादा दिक्कत होती है। इसके अलावा यूएन ने मेंशन किया कि 38 मिलियन पॉपुलेशन का आधा हिस्सा जो है ये फूड शॉर्टेज को फेस करेगा। और यूनाइटेड स्टेट्स से भी इन्होंने कहा कि भाई आप सैंक्शन मत हटाओ, बट जो ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर इनको थोड़ी सी मदद करिए। और आपने देखा होगा जैसे ही तालिबान की सरकार आती है, तालिबान जो है काफ़ी हद तक डिपेंड करता है ओपियम पर, यानी अफीम की खेती पर। और ये क्या करेंगे, अगर इनके पास मान लेते हैं कि इनकी सरकार के अकाउंट फ्रीज होते हैं तो इनके पास ऑप्शन क्या है, इनके पास कोई खास ऑप्शन नहीं है, तो इलीगल जो है ये ड्रग ट्रैफिकिंग करेंगे। और आपने देखा होगा भारत में भी कई सारे जो पोर्ट्स पर ड्रग को पकड़ा गया है और ये इलीगल जो है ड्रग ट्रेड, चाहे वो सी रूट से हो, नेपाल के रूट से हो, इवन पाकिस्तान वाले रूट से हो। एक और न्यूज़ मैं आपको बताता हूँ, अभी आपने याद होगा थोड़े दिन पहले मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने जो बीएसएफ का जो एरिया है, खासकर पंजाब और वेस्ट बंगाल, इसमें इंक्रीज कर दिया था। पंजाब में जो एरिया इंक्रीज किया था बीएसएफ के अंडर या कंट्रोल के अंडर, उसके पीछे एक बड़ा रीजन जो है वो ड्रग को कंट्रोल करने को लेकर भी माना जाता है और उसका डायरेक्टली जो रिलेशन है वो है अफ, अफगानिस्तान। अफगानिस्तान को लेकर भारत की चिंताएं स्वाभाविक सी बात है, भारत ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया अफगानिस्तान के अंदर ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर। और दूसरा, अफगानिस्तान के अंदर अगर सिक्योरिटी क्राइसिस होता है तो उसका असर जो है डायरेक्टली इंडिया पर पड़ेगा, क्योंकि एक रीजन मैं आपको बताता हूँ, मैं थोड़ा सा आपको उसमें समय ले रहा हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे क्वेटा और कंधार, एक है अफगानिस्तान की तरफ और एक है पाकिस्तान की तरफ। यहाँ पर आप थोड़ा सा जूम करिए मैप को, एक आता है चमन रीजन जो बॉर्डर है इनका, ठीक है, ये जो आपको येलो पट्टी नज़र आ रही है स्पिन बुल्दाक और चमन वाली, इस एरिया के अंदर जो स्पिन बुल्दाक एक वर्ड मेंशन किया गया है, यहाँ पर माना जाता है कि दुनिया का सबसे ज़्यादा टेररिस्ट हब की तरह है। और जो वेपन है यहाँ पर, जैसे हमारे यहाँ सब्जी वाले के पास तरह तरह की वैरायटी होती है सब्जियों में, ठीक इनके पास स्पिन बुल्दाक के अंदर जो है वैरायटी आपको देखने को मिलेगी वेपन की। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ग्रीस के एक रिपोर्टर है, उनकी एक रिपोर्ट है प्रॉपरली, उसके बारे में इस मेंशन किया गया है, ठीक है। तो स्पिन बोल्दाक बहुत ही खतरनाक सा एरिया, टेररिस्ट का एक हब की तरह जो है कंसिडर किया जाता है। इसके अलावा बात करेंगे जो लास्ट पेज है बिजनेस सेक्शन इकोनॉमी, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, जैसे यहाँ पर इकरा जो है रेटिंग एजेंसी वो लगातार कुछ ना कुछ अपडेट करती रहती है और इसने अभी क्या बोला है तो उसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। Economic recovery is yet to attain durability says ICRA. Durability का मतलब होता है कि हमारी जो आर्थिक रूप से जो रिकवरी हो रही है, यानी कोविड नाइन्टीन के बाद हमारी अर्थव्यवस्था रिकवर करने की कोशिश कर रही है, उसको ड्यूरेबिलिटी यानी सस्टेन करने में अभी समय लगेगा, वो उसने अभी सस्टेन नहीं करी है। इनके अलावा कोविड नाइन्टीन का जो रीइम्पोजिशन हुआ है एक तरीके से, या कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ रिस्ट्रिक्शन लगे हैं, वो भी कहीं ना कहीं चैलेंजिंग करेंगे। भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ कितनी होगी, अलग-अलग एजेंसी जो इसको लेकर जो है मेंशन करती रहती है। मैंने कई बार बताया है कि आप कोशिश करिए कि अलग-अलग एजेंसीज को आप छोड़ दीजिए, लेकिन एक तो भारत का जो इकोनॉमिक सर्वे होगा फाइनली जो अपडेट किया जाएगा, इकोनॉमिक ग्रोथ कितनी रही वो इंपॉर्टेंट है। दूसरा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है आईएमएफ या डब्ल्यूबी के जो डेटा होता है, खासकर डब्ल्यूबी का, क्योंकि आईएमएफ भी वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक को जो है वो अपडेट करती रहती है, ठीक है। तो आप डब्ल्यूबी या और मेनली आप यूज़ करिए इकोनॉमिक सर्वे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पब्लिश करेगी। इसके अलावा किसी भी इकोनॉमी को एनालिसिस करने के लिए भारत में तीन पैरामीटर, कई सारे पैरामीटर होते हैं, लेकिन भारत के लिए अगर आप देखेंगे जैसे जीएसटी ई वे बिल, ई वे बिल का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक वे बिल, यानी एक स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर जब जाएंगे आप तो उसमें जो जीएसटी ई वे बिल आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। नॉन ऑयल मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है, टू व्हीलर की सेल कितनी हो रही, बहुत सारे फैक्टर्स पर इकोनॉमी को एनालिसिस किया जाता है। उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया कि उन सब के अंदर एक तरीके से कहीं ना कहीं कमी आई है। इसके अलावा भारत के अंदर जो ऑयल प्रोडक्शन है वो कम हो गया, कितना परसेंट किस एरिया में कम हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि डेटा दिया गया मंथली बेसिस पर, उसको अगर आप इकोनॉमिस्ट हैं तो आप पढ़ सकते हैं, अदरवाइज यूपीएससी सीएससी के लिए या किसी भी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद लास्ट स्पोर्ट्स की न्यूज़ है।
India starts as favourite against Iran. यहाँ पर भारत की जो महिलाएं आपको नजर आएंगी ये प्रैक्टिस करती हुई फुटबॉल के लिए, और एक इम्पॉर्टेंट वुमेन एशियन कप जो शुरू होने वाला है 1979 के बाद भारत के अंदर ये खेला जाएगा। और अगर भारत की टीम जो अच्छा परफॉर्म करती है तो 2023 के अंदर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के अंदर जो फीफा वर्ल्ड कप होगा उसके अंदर भारत की महिलाएं जो है वो पार्टिसिपेट करेगी। हालांकि भारत की जो रैंकिंग है वो अच्छी नहीं है क्योंकि अभी 55 नंबर पर हम आते हैं, लेकिन एज़ कंपेयर टू मेन हमारी रैंकिंग आपको अच्छी नज़र आएगी। इसके अलावा एशिया के अंदर हमारी पोजीशन जो है इलेवेंथ नंबर पर है। और अब ये जो स्टार्टिंग होगी मैच की वो ईरान के अगेंस्ट होगी, जो कि माना जाता है कि एक बड़ी टीम है और एक तरीके से उनका मुकाबला जो है फेवरेट मानी जा रही है ईरान। इसके अलावा दिक्कत ये है कि कुछ खिलाड़ी भी यहाँ पर पॉजिटिव पाई गई हैं कोविड नाइन्टीन को लेकर, ठीक है। तो the Hindu news analysis में आज के इस वीडियो में इतना ही। जो सवाल पूछे गए हैं दो तीन, उनके आंसर ज़रूर ढूंढिए, उनके आंसर करिए, एक्टिवली एंगेजमेंट दिखाइए और वीडियो को एंड तक देखिए, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।